हाय गाइस, आप सभी का welcome है हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Palworld में जो एनिमल होता है, जो पाल होता है, वो कौन सा एनिमल क्या-क्या काम कर सकता है, हमें कैसे पता चलेगा और हम उससे काम कैसे करवा सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हर पाल जो है, हर एनिमल कुछ ना कुछ काम करता ही है। आपको जो है वो पाल के प्रोफाइल में जाना है। जैसे कि मैं अभी पाल बॉक्स में हूँ, मेरे पास बहुत सारे पाल हैं। तो जैसे मैं पहला वाला पाल दिखाता हूँ, लैम्ब बॉल जो है, तो इसमें आया मैं एफ प्रेस करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर लिखा हुआ है वर्क सुटेबिलिटी। तो यहीं पर आपको लिखा हुआ मिलेगा कि कौन सा पाल क्या क्या काम कर सकता है। जैसे ये लैम्ब बॉल जो है, यहाँ पर लिखा हुआ है हैंडी वर्क लेवल वन, मतलब ये जो है कुछ कुछ बनाने में आपको मदद करेगा। जैसे आप स्पेयर बना रहे हो तो स्पेयर बनाने में ये आपका हेल्प करेगा, लेकिन ये लेवल वन का है, मतलब इसका स्पीड कम रहेगा और जो हाई स्पेयर होता है वो ये नहीं बना पाएगा। और सेकंड वाला वर्क इसका है ट्रांसपोर्टिंग, मतलब ये सामान एक जगह से दूसरे जगह लाएगा। मतलब जब आप इसको रांच में assign करोगे तो ये कुछ ना कुछ प्रोड्यूस करेगा। जैसा कि ये लैम्ब बॉल है तो ये वूल प्रोड्यूस करता है। और ऐसे ही हम लोग जैसे दूसरे चीज़ में जाते हैं, जैसे यहाँ पर जो चिकिपी है, इसमें मैं एफ प्रेस करके जाता हूँ तो यहाँ पर ये गैदरिंग करता है। मतलब आप जैसे बेरी प्लांटेशन में बेरी उगा रहे हो तो ये चिकिपी क्या है उसको जाके हार्वेस्ट कर देगा। तो ऐसे ही जो है हर पाल का एक ना एक वर्क होता है, एक से ज़्यादा भी हो सकता है। और जो थर्ड वाला है लिफ मंक, इसका मैं आपको दिखाता हूँ। ये बहुत सारे काम कर रहा है, आप देख लीजिए। प्लांटिंग कर रहा है, मतलब आप जैसे बेरी प्लांटेशन या फिर कुछ भी प्लांटेशन लगा रहे हो तो उसमें जाकर वो सीड डाल देगा। हैंडी वर्क है, मतलब जो आप क्राफ्ट कर रहे हो तो उसमें आपका मदद करेगा। लंबरिंग भी कर रहा है, मतलब वुड काटने में मदद करेगा। और यहाँ पर देख लीजिए ये मेडिसिन बनाने में भी हेल्प करेगा, गैदरिंग भी करेगा। तो आपको इसका एबिलिटी पता चल गया। वैसे ही हम आगे आते हैं तो यहाँ पर देख लीजिए फॉक्स पार्क्स है, ये सिर्फ किंडलिंग करता है। किंडलिंग मतलब क्या होता है, जैसे आप फर्नेस वगैरह बना रहे हो और उसमें आप मेटल इंगट जो है पिघलाना चाह रहे हो, फॉक्स पार्क जो है वो जल्दी पिघला देगा। तो ऐसे ही किंडलिंग काम करता है। या फिर आप जो है बोन फायर होता है उसमें जाकर आप अगर बेरी को बेक कर रहे हो तो उसमें भी ये किंडलिंग वाला जो पावर है ये खाना बनाने का स्पीड वगैरह सब फास्ट कर देता है। और वैसे ही यहाँ पर आ रहा है फॉग, तो फॉग जो क्या करता है वाटरिंग करता है लेवल वन का, मतलब जो बेरी प्लांटेशन वगैरह रहेगा उसमें पानी डाल देगा। हैंडी वर्क है, ट्रांसपोर्टिंग करता है। तो ऐसे ही करके आप हर पाल का वर्क चेक कर सकते हो कि कौन सा पाल क्या क्या काम कर सकता है। जैसे यहाँ पर टांजी है, टांजी प्लांटिंग करेगा, हैंडी वर्क है, लंबरिंग, ट्रांसपोर्टिंग और गैदरिंग। जैसे यहाँ पर पेन किंग है, ये बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अगर आपको ये स्टार्टिंग में मिल जाए तो बहुत अच्छा है, क्योंकि इसका लेवल टू का काम होता है सभी के सभी। जैसे हैंडी वर्क ये काम भी करेगा, आपका क्राफ्टिंग में मदद करेगा, ट्रांसपोर्टिंग करता है, वाटरिंग करेगा लेवल टू का, और माइनिंग मतलब आप स्टोन फार्म अगर लगा दोगे तो ये माइनिंग करेगा, वो भी बहुत जल्दी होता है क्योंकि लेवल टू का है। और कूलिंग भी करता है, अगर आप अपने बेस में कूलर बॉक्स जो होता है वो लगा दोगे तो उसमें आप खाना रखोगे तो ये कूलिंग कर देगा और आपका जो खाना है वो ज़्यादा लंबे टाइम तक टिकेगा, क्योंकि जो फूड होता है वो कुछ टाइम बाद वो एक्सपायर होकर खत्म हो जाता है। तो गाइज ऐसे ही करके आप अपने पाल का जो है क्या क्या काम कर सकता है वो आप पता कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।